खुल जाएंगे आपके सारे रास्ते, परीक्षा में सिलेक्शन ले तो सही। जीवन में सब होगा हासिल, तू सिलेक्शन की जिद पर अड़ तो सही।
आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है। मानव एवं पर्यावरण की ये हमारी दूसरी क्लास है, यानी पर्यावरण की ये चौथी क्लास है। जैसे कि आप सबको बताए थे ये सेक्शन समाप्त हो चुका है, ये आखिरी वीडियो है, उसके बाद ये सेक्शन आपको समाप्त होगा। तो ये कड़ी पढ़ा दिया गया है, आइए देखते हैं आज की क्लास में क्या रहेगा। और अब देखेंगे ओमनीवोरस के विषय में, यानी सर्वाहारी के विषय में। ठीक है? प्रकृति में पाए जाने वाले ऐसे प्राणी जो मांसाहारी व शाकाहारी दोनों पर अपने भोजन के लिए निर्भर होते हैं, उसे ओमनीवोरस या सर्वाहारी के नाम से जाना जाता है। जैसे चिड़िया, बिल्ली, भालू, मनुष्य, कुत्ता। ये हल्का लग रहा होगा लेकिन नाम याद रखिएगा। ऐसे दे देगा चार जानवर का नाम और कहेगा इनमें से कौन ओमनीवोरस है, तो आपको छांटने में वहाँ दिक्कत होने लगेगी। ठीक है, कौन होगा? चिड़िया, बिल्ली, भालू, मनुष्य, कुत्ता आदि। ठीक, प्रीडेटर्स किसे कहते हैं? यहाँ देखेंगे आप, ऐसे जीव जंतु जो किसी दूसरे जीव जंतु पर आश्रित होते हैं उन्हें प्रीडेटर्स कहते हैं, जैसे किलनी, जू, खटमल, जोक आदि। ठीक है, पहाड़ों पर रहने वाले जो हींग निकालते हैं वो कई दिनों तक ठंड की वजह से नहीं नहा पाते हैं, तो उनके शरीर में किलनी हो जाता है। ठीक है, या आप मवेशी देखे होंगे, जानवर मवेशी, उनके शरीर में भी छोटे छोटे जीव आ जाते हैं। ठीक के नाम से आ जाता है। नेक्स्ट देखेंगे परपोषी होस्ट किसे कहेंगे? होस्ट ऐसे जीव जंतु को कहा जाता है जो अपना भोजन स्वयं निर्मित नहीं करते, जैसे शेर आदि। ठीक है, ये अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, इन्हें परपोषी कहा जाता है। ठीक है, या ऐसे जीव जंतु जो अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर हो या स्वपोषी पर निर्भर हो, उनसे परपोषी या होस्ट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है डिकम्पोजर। आप जानते भी होंगे, फिर भी बता दे रहा आपको डिकम्पोजर क्या होता है। डिकम्पोजर या अपघटनकर्ता को मृतोपजीवी या मेहतर या सफाईकर्मी या प्रतिजीवी या सड़ी गली वनस्पतियों पर जीने वाला आदि के नाम से भी जाना जाता है। डिकम्पोजर मृत पौधे एवं जीव जंतु से भोजन प्राप्त करते हैं, जैसे जीवाणु, कवक और विषाणु, प्रोटोजोआ आदि। ठीक है, तो समझने के लिए ऐसे समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए प्लांट है आपका और, और इसको किसने खाया, बताया थे आपको, इसको किसने खाया, टिड्डा ने खाया। और टिड्डा किसने खाया, मेढक ने खाया। मेढक किसने खाया, सांप ने खाया। सांप को कौन खाया, बाज खाया। और जब ये बाज मर गया, मर गया तो मरने के बाद ये आप देखेंगे बैक्टीरिया, ठीक है, बैक्टीरिया और कवक, ठीक है, फंगस, और ये इसके शरीर को गला देंगे और गलाने के बाद पुनः क्या करेंगे, ये चक्रण करेंगे, इसके जड़ को दे देंगे, ठीक है। तो ये प्रक्रिया चलती रहती है। इसमें दो प्रश्न आता है। क्या प्रश्न आता है? पहला, ये जो ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है, एनर्जी का फ्लुएंस जो हो रहा है, ऊर्जा का प्रवाह, वो क्या हो रहा है, एक दिशा में हो रहा है, याद रखिएगा। ये प्रश्न आता है, एक दिशा में हो रहा है। और इसमें जो है अगर देखा जाए तो ऊर्जा, ऊर्जा प्लस कितना हो रहा है, मात्र दस परसेंट, ठीक है। ऊर्जा माइनस कितना हो रहा है, नब्बे परसेंट, याद रखिएगा। ये प्रश्न इसी को लिदमान का नियम के नाम से जाना जाता है। तो ये बैक्टीरिया को क्या करते हैं, ये जो है मृतजीवी होते हैं, इनको ऐसे गला देते हैं, इन्हीं इन्हीं को डिकम्पोजर के नाम से जाना जाता है। खाद्य श्रृंखला देखेंगे, फूड चेन किसे कहेंगे? भोज्य पदार्थों का एक उपभोक्ता से दूसरे उपभोक्ता में हस्तांतरण खाद्य श्रृंखला या फूड चेन कहलाता है। खाद्य श्रृंखलाएं पारिस्थितिकी तंत्र में जिस तंत्र से एक दूसरे से जुड़ी होती हैं उसे खाद्य जाल के नाम से जाना जाता है। और पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता रहता है। जल ऊर्जा एक स्तर से दूसरे स्तर में जाने पर ऊर्जा बढ़ता है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होने पर हर स्तर में दस प्रतिशत का क्षय होता है। इस सिद्धांत को उन्नीस सौ बयालीस में रेमन लिदमन ने दिया था, इसलिए इसे लिदमन का नियम या दस प्रतिशत का नियम के नाम से जाना जाता है। कहीं कहीं लिडमान का नियम भी लिखा रहता है। ये आपको हम एग्जाम्पल में देख चुके थे कि जब जब ट्रांसफर होता है एनर्जी तो क्या होता है, नब्बे परसेंट एनर्जी क्या होता है, नुकसान होता है, दस परसेंट ही लाभ होता है। इसे ही लिडमान का नियम कहा जाता है। इस सन में दिया था इन्होंने, नाइनटीन फोर्टी टू में दिया था। नेक्स्ट देखेंगे, लिदमन या, या दस प्रतिशत नियम के अनुसार पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा खाद्य स्तर से अगले स्तर तक पहुंच जा पहुंचती है।
इस बुक में एक से छः यूनिट तक के सिलेबस के अनुसार प्रश्नों का समावेश है। चार बुक में अस्सी मॉडल पेपर हैं। एक मॉडल पेपर में तीस प्रश्न हैं, जिसमें आज तक के करंट अफेयर से लेकर सभी एक से छः यूनिट के प्रश्न को अपडेटेड कर दिया गया है। सभी प्रश्नों का यूट्यूब पर व्याख्या सहित रिकॉर्डेड क्लास आप देख सकते हैं। कुल चार बुक और एक ओएमआर की बुक यानी पाँच बुक सेट और डिलीवरी चार्ज लेकर कुल नौ सौ छब्बीस रुपये एम आर पी बनती है। परंतु अभी ऑफर में और सभी वर्गों के छात्र छात्राओं को ध्यान में रखकर अमेजन के माध्यम से यह मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में आपके घर तक पहुंच जाएगा। कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं देना होगा, जो एक सीमित समय के लिए है, जो मार्केट का सबसे अच्छा और सबसे सस्ता बुक है। हिंदी प्रश्न के आगे अंग्रेजी में प्रश्न दिए हैं ताकि कठिन शब्दावली को समझने में आसानी हो। पुस्तक बाइलिंगुअल है। चारों बुक में assistant professor के एग्जाम की दृष्टि से चुनिंदा प्रश्नों को ही समावेश किया गया है। बुक में अपने बारह वर्षों के प्रतियोगी परीक्षा पढ़ाने के अनुभव के आधार पर प्रश्न के साथ ऑप्शन का भी डिटेल व्याख्या यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा। बुक के सभी प्रश्न आपकी तैयारी में रामबाण की तरह कार्य करेगा। जो छात्र छात्राएं टेस्ट कोर्स को परचेज कर चुके हैं या जो नहीं किए हैं, उन्हें भी यह बुक हार्ड कॉपी के रूप में ले लेना चाहिए।
तो अगले स्तर में केवल दस प्रतिशत ही ऊर्जा पहुंच पाती है, बाकी ऊर्जा का ह्रास होता है, ठीक है। और उसके बाद इसमें देखेंगे जो है पारिस्थितिकी तंत्र में चार्ल्स एल्टन द्वारा पोषक स्तरों के बीच के संबंध को जिस चित्र द्वारा दर्शाया जाता है उसे ही पारिस्थितिकी पिरामिड के नाम से या इकोलॉजिकल पिरामिड के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। और इकोटोन किसे कहेंगे? इकोटोन प्रकृति में पाए जाने वाला ऐसा क्षेत्र जहाँ एक जो है, जहाँ पारिस्थितिकी तंत्र में दूसरे पारिस्थितिकी तंत्र की जो है सीमा का पूर्ण रूप से निर्धारण नहीं हो पाता, उस पर परस्पर मिश्रण वाले क्षेत्र को इकोटोन कहते हैं। जैसे झील का, झील का इकोलॉजी क्या होता है, जो है इकोटोन कहलाता है, क्योंकि उसकी सीमा निर्धारित नहीं होती है, ठीक है। इस जिस भी इकोसिस्टम का सीमा निर्धारित न हो तो इकोटोन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट आइए, बायोम किसे कहेंगे? बायोम पृथ्वी पर पाए जाने वाला एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पर पाए जाने वाले जीव जंतु एवं पेड़ पौधों की समान विशेषताएं उस क्षेत्र के अनुकूल होता है, उसे बायोम कहा जाता है। बायोम क्षेत्र में पेड़ पौधे व जीव अपने वातावरण के अनुकूल ढल चुके होते हैं, जैसे नीम, फर्न, कैक्टस, नागफनी, जहाँ वर्षा कम हो उस क्षेत्र के अनुकूल ढल जाते हैं, ठीक है। जैसे आप देखेंगे एक खास क्षेत्र में एक खास पौधे ही पाए जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ उसका क्या है, उसका बायोम है, यानी उस परिस्थिति के अनुसार वो अनुकूल है बिल्कुल वहाँ का, जैसे बायोम का। जैसे कटीला वृक्ष की बात करेंगे तो सबसे अधिक कहाँ मिलेगा, मरुस्थलीय क्षेत्रों में मिलेगा। नेक्स्ट बातें हैं, बायोम को पांच भागों में बांटा गया है। पहला एक्वेटिक बायोम यानी जलीय बायोम, ग्रास बायोम घास का बायोम, फॉरेस्ट बायोम वन बायोम और डेजर्ट बायोम मरुस्थलीय बायोम और टुंड्रा बायोम या इसे टुंड्रा बायोम कहा जाता है, ठीक है। जो बर्फीले इलाकों में वन होते हैं उन्हें टुंड्रा के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, मानव द्वारा प्राकृतिक संसाधनों का दोहन और पृथ्वी के प्राकृतिक संसाधनों के नवीन उत्पादन को देखते हुए यदि तुलनात्मक परिणाम निकाला जाए तो इसे ही पारिस्थितिकी पदचिन्ह या इकोलॉजिकल फुटप्रिंट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, इकोलॉजिकल फुटप्रिंट को मापने की इकाई वैश्विक हेक्टेयर होता है। नेक्स्ट है जो है इकोलॉजी पिरामिड। इकोलॉजी पिरामिड से प्रश्न आते हैं, चर्चा किया गया था। चार्ल्स एल्टन द्वारा इकोलॉजी इकोलॉजी में पोषक तत्वों के बीच संबंध को चित्र द्वारा दर्शाया गया, इसे जो है इकोलॉजी पिरामिड के नाम से जाना जाता है। किसी भी इकोलॉजी में प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादों एवं विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं की संख्या, जीव भार, संचित ऊर्जा में पारस्परिक संबंध को जिस चित्र द्वारा दर्शाया जाता है उसे ही इकोलॉजी पिरामिड के नाम से जाना जाता है, ठीक है।
अब ये आपके एग्जाम में सीधे सीधे आएगा और आपके याद करने की सुविधा की दृष्टि से उल्टा वाला हमने यहाँ लिख दिया और सीधा वाला हमने यहाँ कर दिया, ठीक है। जैसे वृक्ष का याद रखिएगा, पेड़ का और समुद्र का, नदी का, झील का, तालाब का पिरामिड कैसा होता है, उल्टा होता है, याद रखिएगा, ठीक है। घास के मैदान का, फसल का, जंगल का पिरामिड क्या होता है, सीधा होता है। ये आपके एग्जाम में सीधे सीधे प्रश्न ऑप्शन बना के आएंगे, तो याद रखिएगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट नोट कर लीजिए, याद भी कर लीजिएगा। भारतीय संविधान में पर्यावरण संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य निम्नलिखित है, इसमें से एक दो आर्टिकल अक्सर एग्जाम में आता रहता है। शुद्ध पीने का पानी, याद रखिएगा, शुद्ध पीने का पानी, शुद्ध पर्यावरण, शुद्ध जीवन जीने का अधिकार भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकार में चार क के मूल कर्तव्य में कहा गया है कि प्रत्येक नागरिक को पर्यावरण संरक्षण के प्रति, वन संरक्षण के प्रति, जीवों के प्रति दया भाव रखने का कर्तव्य होगा। भाग चार नीति निर्देशक तत्व में अनुच्छेद अड़तालीस क में पर्यावरण व वन जीव संरक्षण का प्रावधान है, ठीक है, याद रखना है। अड़तालीस में क्या है, अड़तालीस क में पर्यावरण व वन जीव संरक्षण का प्रावधान है। अड़तालीस में क्या है, पशु नस्ल और संरक्षण का है, ठीक है। यहाँ आएगा आप देखेंगे अनुसूची सात के अंतर्गत भूमि विकास, स्वच्छता एवं जल स्वास्थ्य स्वराज राज्य सूची के अंतर्गत आता है तथा समवर्ती सूची के अंतर्गत वन एवं वन जीव संरक्षण का प्रावधान है। याद रखिएगा आर्टिकल अड़तालीस में पशुओं के नस्ल को सुधारने एवं उनके संरक्षण के लिए राज्य का राज्य प्रयास करेगा, इसकी चर्चा इसमें की गई है। समाज की सामाजिक वानिकी देखेंगे। राष्ट्रीय कृषि आयोग ने उन्नीस सौ छिहत्तर में कृषि ईंधन, चारा, लकड़ी और मोटे वन उत्पादों की पूर्ति करने वाले पेड़ लगाने के कार्यक्रम के लिए ग्राम सभा की खाली पड़ी जमीन भूमि पर, सामुदायिक भूमि पर सामाजिक वानिकी कार्यक्रम चलाया गया, ठीक है। सामाजिक वानिकी की योजना पांचवी पंचवर्षीय योजना में आ चुका है, ये इंपॉर्टेंट है। सामाजिक वानिकी योजना पांचवी पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था, ठीक है, सोशल फॉरेस्ट। और सोशल फॉरेस्ट के अंतर्गत निम्नलिखित कार्यक्रम चलाए गए, याद रखिएगा। पहला कृषि वानिकी, इसके तहत मेड़ों पर पेड़ लगाए गए। मेड़ आप समझ रहे होंगे जो दो खेतों के बीच में जो सकरा स्थान होता है जाने का। सार्वजनिक वानिकी, इसके तहत सर्वाधिक स्थानों, सड़कों, पार्कों, बांधों आदि पर पेड़ लगाए गए। और तीसरा है सामुदायिक वानिकी, ग्राम सभा की जमीन पर पेड़ लगाए गए। सारा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी में यह लक्ष्य रखा गया था कि भारत कुल भूमि पर तैंतीस प्रतिशत वन क्षेत्र होना चाहिए, परंतु हाल में जारी सत्रहवीं भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट, याद रखिएगा, के अनुसार कुल चौबीस दशमलव छह दो प्रतिशत वन है। डाटा याद होना चाहिए, जिसमें वनावरण इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत और वृक्षारोपण दो दशमलव नौ एक प्रतिशत है हुआ है। ये भी डाटा याद रखना चाहिए आपको। कुल मिलाकर भारत में वन वृक्ष आवरण का क्षेत्र चौबीस दशमलव छह दो प्रतिशत है।
भारत में सर्वाधिक वन मध्य प्रदेश में, भारत में सर्वाधिक प्रतिशत में वन मिजोरम में, और भारत में सबसे घना वन कहाँ है? तो याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। मैंग्रोव वन क्षेत्र वर्तमान सत्रहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुल मैंग्रोव वन कच्छ वन का क्षेत्र जो है, यानी कच्छ वन में मैंग्रोव वन कितना है? दशमलव एक पाँच प्रतिशत है। सर्वाधिक मैंग्रोव वृद्धि करने वाले राज्य या केंद्रशासित राज्य का विवरण निम्नलिखित है। यानी प्रथम स्थान सबसे अधिक पश्चिम बंगाल में, दूसरा स्थान गुजरात में और तीसरा स्थान अंडमान निकोबार का है, ठीक है। और इसी के साथ ही ये चैप्टर हम समाप्त करते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। नेक्स्ट हम लोग का चैप्टर ये रहेगा पर्यावरणीय क्षरण कारण व निवारण।
इस बुक में एक से छः यूनिट तक के सिलेबस के अनुसार प्रश्नों का समावेश है। चार बुक में अस्सी मॉडल पेपर हैं, एक मॉडल पेपर में तीस प्रश्न है, जिसमें आज तक के करंट अफेयर से लेकर सभी एक से छः यूनिट के प्रश्न को अपडेटेड कर दिया गया है। सभी प्रश्नों का यूट्यूब पर व्याख्या सहित रिकॉर्डेड क्लास आप देख सकते हैं। कुल चार बुक और एक ओएमआर की बुक यानी पाँच बुक सेट और डिलीवरी चार्ज लेकर कुल नौ सौ छब्बीस रुपये एम आर पी बनती है। परंतु अभी ऑफर में और सभी वर्गों के छात्र छात्राओं को ध्यान में रखकर अमेजन के माध्यम से यह मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में आपके घर तक पहुंच जाएगा। कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं देना होगा, जो एक सीमित समय के लिए है, जो मार्केट का सबसे अच्छा और सबसे सस्ता बुक है। हिंदी प्रश्न के आगे अंग्रेजी में प्रश्न दिए हैं ताकि कठिन शब्दावली को समझने में आसानी हो। पुस्तक बाइलिंगुअल है। चारों बुक में assistant professor के एग्जाम की दृष्टि से चुनिंदा प्रश्नों को ही समावेश किया गया है। बुक में अपने बारह वर्षों के प्रतियोगी परीक्षा पढ़ाने के अनुभव के आधार पर प्रश्न के साथ ऑप्शन का भी डिटेल व्याख्या यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा। बुक के सभी प्रश्न आपकी तैयारी में रामबाण की तरह कार्य करेगा। जो छात्र छात्राएं टेस्ट कोर्स को परचेज कर चुके हैं या जो नहीं किए हैं, उन्हें भी यह बुक हार्ड कॉपी के रूप में ले लेना चाहिए। अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर सौ से अधिक हैं और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।